आज मैं बहुत ही हेल्दी नाश्ता बना रहा हूँ, आप देखते ही बनाएँगे। हेल्दी भी है और स्वादिष्ट भी है, बिना तेल के बनाऊँगी। जिन लोगों को तेल घी से परहेज है, उनके लिए बहुत ही अच्छा नाश्ता है। तो चलिए इस नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। गैस पर मैं एक कढ़ाई रखी हूँ और इसमें एक कप भर के पानी डाल दे रही हूँ। इसी कप से मैं एक कप भर के चावल के आटा भी डालूँगी। एक चम्मच तेल और एक चम्मच नमक डाली हूँ। पानी में उबाल आ गया है। अब मैं एक कप भर के चावल का आटा डाल दे रही हूँ। जिस कप से मैं पानी ली हूँ, उसी कप से चावल के आटा डाल रही हूँ। अगर आप कटोरी से लें तो एक ही कटोरी से लें। पानी और चावल का आटा बराबर लेंगे तो सही बनेगा। अब गैस बंद करके बढ़िया से मिलाकर इसे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी ताकि ये चावल के आटा फूल के सेट हो जाए गर्म पानी में। एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, बहुत लचीला बनता है। तब ये टूटता नहीं, बेलने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। मिलाने के बाद इसे ढक कर रख दे रहे हूँ पाँच मिनट के लिए, तब तक हम इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेंगे। ये चना दाल है, चार पाँच घंटे के लिए मैं धोकर भिगा दी थी। दो तीन बार पानी से धोकर भिगा दी थी, एकदम फूल के तैयार हो चुकी है। अब ब्लेंडर जार में डालकर इसे पीस लूँगी मैं। और इसमें मैं लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च डाल दे रही हूँ। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, थोड़ा सा पानी भी डाल दी हूँ। महीन पीस ले रही हूँ। पीसने में दिक्कत हो तो एक दो चम्मच पानी और डालें, ज़्यादा पानी ना डालें इसमें। अब एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ। चना दाल बहुत ही हेल्दी होती है, इसमें अधिक मात्रा में आयरन, कैल्शियम और प्रोटीन भी पाया जाता है। कैल्शियम की वजह से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। चना दाल किसी भी तरह से खाएं, सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब ये आटा देख ले रही हूँ, अभी काफ़ी गर्म है। एक दूसरे बर्तन में मैं इसे निकाल ले रही हूँ। चावल के आटा गर्म पानी से लगाते हैं तब बढ़िया रेसिपी बनती है, कोई भी रेसिपी बनाएं। ये देखने में ऐसे भरभरा लग रहा है आटा, लेकिन अभी ऐसे जब मसलेंगे ना तो एकदम अच्छे तरीके से डो की तरह लग जाएगा। इसमें पानी की बूंद नहीं डालना पड़ेगा। अभी काफ़ी गर्म है। इसे चम्मच से मिला ले रही हूँ बढ़िया से। उसके बाद हाथ से मसल कर इसका डो तैयार कर लूँगी। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी होती है। जिन लोगों को तेल घी से परहेज़ है, मिर्च मसाला से परहेज़ है, उनके लिए बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। मिर्च मसाला अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तेल तो इसमें बिल्कुल ही नहीं डालेंगे, तब भी बहुत स्वादिष्ट बनती है। आटा लग के तैयार हो गया, थोड़ा सा तेल लगा दूँ ताकि सूखे ना ऊपर से। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। एकदम सॉफ्ट आटा लगकर हमारा तैयार हो चुका है।
अब मैं इसमें मसाले मिला लूँगी। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, बहुत थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ क्योंकि इसमें हरी मिर्च डाली हूँ। मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच पाव भाजी मसाला, आधा चम्मच जीरा, साबुत जीरा डाली हूँ और आधा चम्मच अजवाइन थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच भर के चाट मसाला डाली हूँ, दो पिंच हींग डाल दी हूँ और आधा चम्मच इसमें मैं नमक डाल दी हूँ। नमक और मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। चना दाल में हींग का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास समय से उपलब्ध हो तो ज़रूर डालें। अच्छे तरीके से मैं इसे मिला ली हूँ और थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दे रही हूँ अच्छे टेस्ट के लिए। अगर यह रेसिपी आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। चकले में थोड़ा सा मैं तेल लगा ली हूँ। चावल के आटे से लोई बना लूँगी। पहले रोल कर ले रही हूँ, फिर छोटी छोटी लोई बना लूँगी। इसे बड़ी सी रोटी की तरह बेलेंगे ना तो ये बेलने में दिक्कत होती है, इसलिए छोटी छोटी पूरी की तरह बेल कर मैं तैयार कर रही हूँ। गोल करके थोड़ा सा इसे हाथ से दबा दे रही हूँ। ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं बनाऊँगी। इसके किनारे थोड़ा फटते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। कटोरी या गिलास से इसे काट कर बिल्कुल गोल बना सकते हैं। तो मैं इससे काट ले रही हूँ, चाहे छोटा सा टिफ़िन हो उससे भी काट सकते हैं या टिफ़िन का ढक्कन हो तो सारी पूरी एक बराबर होंगी, इसलिए काट के बनाऊँगी। कटोरी या गिलास से काट लेंगे ना तो टेढ़ी मेढ़ी बेलेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। काट लेंगे तो सारी गोल बन जाएंगी। जो ये आटा है इसे दोबारा से बेल लूँगी। तो पहले बेल कर रख ले रही हूँ मैं। अब मैं सारी पूरी बेल ली हूँ। इसके ऊपर कुटी हुई लाल मिर्च लगा दे रही हूँ अच्छे लुक के लिए और बारीक कटी हरी धनिया भी लगा दे रही हूँ, देखने में अच्छा लगे। जिसको आप खिलाएंगे, घर में मेहमान आ रहे हों, कोई भी हो, वो पूछेंगे कि कैसे बनाई हो, देखने में बहुत अच्छा लगेगा। ये अच्छे लुक के लिए लगा रही हूँ। अगर आपको ना पसंद हो तो ना लगाएं। थोड़ा सा चम्मच से प्रेस कर दे रही हूँ ताकि ये निकले ना। अब मैं एक पूरी उठा रही हूँ, ऐसे हाथ पे रखेंगे। ये जो सादी है, जिधर मिर्च और धनिया पत्ती नहीं लगाई हूँ ना, इसी साइड में मैं ये जो चना दाल का मसाला तैयार करके रखी हूँ, इस साइड पे रख दे रही हूँ। एक साइड पे रखेंगे, इसे फोल्ड कर दे रही हूँ इस तरीके से। मैं इसे स्टीम करूँगी, इसलिए पूरा बंद नहीं कर रही हूँ। तो सारे इसी तरीके से बनाकर तैयार कर ले रही हूँ। बहुत ही अच्छी लगती है रेसिपी खाने में और देखने में, हेल्दी तो है ही।
इसमें तेल की बूंद भी नहीं डालेंगे, तब भी ये रेसिपी खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। तो सेम तरीके से इसे भर के तैयार कर ले रही हूँ और जिस बर्तन में इसे स्टीम करना है उसमें तेल लगा लूँगी, चाहे छेद वाला प्लेट ले लें या ऐसे सादा, जो भी हो उसी में इसे पका लें, दोनों में पक जाएगा। पहले तेल लगा ले रही हूँ। तेल लगाने से आसानी से छोड़ देगा, ये इसमें चिपकेगा नहीं। और मैं कढ़ाई में पानी रख दी हूँ। पानी में अच्छा उबाल आ जाए तभी इसे रखें। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा दे रही हूँ, जो बचा हुआ है ऊपर से रख दूँगी। तेल लगाने से चिपकेगा नहीं है। हल्का सा तेल लगाएंगे, ज़्यादा नहीं, ताकि ये चिपके ना, नहीं तो दो बार पकाना पड़ेगा। एक ही बार में मैं सारा रख दी। अगर आपका प्लेट छोटा हो, कढ़ाई के अंदर चला जाए तो एक कटोरी रखें, उसमें पानी भर दें ताकि कटोरी इधर उधर ना हो। इसके ऊपर ऐसे प्लेट रख के कवर करके इसे स्टीम कर सकते हैं इस तरीके से। अगर कढ़ाई के बराबर प्लेट हो तो कोई दिक्कत नहीं, जैसे मेरा है मैं दिखा रही हूँ। इसे निकाल ले रही हूँ, इसको रखने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारा कढ़ाई के ऊपर टिक जा रहा है। अब मैं इसे कवर कर दे रही हूँ लगभग 12 से 15 मिनट के लिए। गैस के फ्लेम मीडियम रखी हूँ। पानी में उबाल आने के बाद ही रखें। लगभग इसे पकते 15 मिनट हो गया। मैं अच्छे तरीके से पका रही हूँ ताकि दाल जो है अंदर बढ़िया से पक जाए, कच्ची न रहे। ऐसे आप टच करेंगे ना तो गीला नहीं लगेगा। चाकू से भी इसे चेक कर सकते हैं, इसमें लगे ना आटा, समझ लो अच्छे तरीके से पक चुका है। इसे मैं उतार ले रही हूँ। ठंडा होने के बाद निकालें, नहीं टूट जाएगा। अब ये नाश्ता ठंडा हो गया है। इसे बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। इसके अंदर जो स्टफिंग भरी हूँ ये बहुत ही स्वादिष्ट है और हेल्दी भी है। चाहे तो थोड़ा सा फ्राई कर सकते हैं, जिनको तेल घी से और मसाले से परहेज है वे लोग तो ऐसे खा सकते हैं चटनी से। अगर बच्चे ना पसंद करें तो हल्का सा इसे तेल डालकर फ्राई कर लें। अंदर कितना बढ़िया दाल भरी हुई है, मैं काट के दिखा रही हूँ। अगर फ्राई करना हो ना तो काट कर करें, छोटा-छोटा करके। तो मैं तीन चार काट ले रही हूँ, फ्राई करके दिखा दे रही हूँ। अगर आपको पसंद हो फ्राई करके खाना तो कर सकते हैं। गैस में मैं कढ़ाई रख ली हूँ, इसमें एक छोटा चम्मच तेल डाल दे रही हूँ और इसमें सरसों जीरा आधा चम्मच, दोनों आधा आधा चम्मच डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा पक जाएगा तो करी पत्ता भी डाल दूँगी और एक हरी मिर्च काट के डाल दे रही हूँ। अगर आप हरी मिर्च और पसंद करें तो और डाल सकते हैं। ये मसाले पक जाएंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और पाव भाजी मसाला डाल दी हूँ। चाहे तो मैगी मसाला भी डाल सकते हैं बच्चों को खुश करने के लिए। और ये फरा डाल दी हूँ जो मैं छोटा-छोटा काटी थी। जो मसाले इसमें डाली हूँ इसमें लिपट जाएं बस, पकाना नहीं। मसाले भी पके हैं और ये भी पका है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ।
और जो मैं फ्राई नहीं करी हूँ उसे भी रख दी हूँ इसमें थोड़ा सा। ये टमाटो केचप है, आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ खा सकते हैं। धनिया पुदीना की चटनी हो या तो आंवला की चटनी हो, जो चटनी पसंद हो, मूंगफली, नारियल की भी चटनी से अच्छा लगता है। ये फ्राई करें हैं इसे, वैसे भी खा सकते हैं। बहुत हेल्दी नाश्ता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये नाश्ता आपका कैसे बना अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चटनी के साथ ही बहुत अच्छा लगता है।